NPS VATSALYA के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए सेंट्रल बैंक के किसी भी शाखा में संपर्क कर सकते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने बजट 2024 भाषण में एक नई योजना NPS VATSALYA शुरू करने का प्रस्ताव रखा। यह योजना नाबालिगों के लिए एक राष्ट्रीय पेंशन योजना nps होगी, जिससे माता-पिता अपने बच्चों की ओर से nps में एक निश्चित राशि का योगदान कर सकेंगे, ताकि उनका भविष्य सुरक्षित हो सके और उन्हें रिटायरमेंट फंड बनाने में मदद मिल सके। बजट 2024 में प्रस्तावित NPS VATSALYA योजना माता-पिता और अभिभावकों को अपने बच्चों के लिए राष्ट्रीय पेंशन योजना nps शुरू करने में सक्षम बनाती है। इस योजना के तहत माता-पिता और अभिभावक अपने बच्चों के लिए एक nps खाता खोल सकते हैं और बच्चे के 18 साल का होने तक हर महीने या साल में एक निश्चित राशि का योगदान कर सकते हैं। जब बच्चा वयस्कता की आयु 18 वर्ष पर पहुंच जाता है तो NPS VATSALYA योजना को नियमित nps खाते में परिवर्तित किया जा सकता है, जिसे बच्चा स्वतंत्र रूप से प्रबंधित कर सकता है। NPS VATSALYA राशि में अर्जित अंशदान राशि बच्चे के 18 वर्ष की आयु तक पहुंचने पर मानक nps खाते में स्थानांतरित कर दी जाएगी। NPS VATSALYA योजना मौजूदा nps का ही एक प्रकार होगी, जिसे खास तौर पर युवा व्यक्तियों के लिए तैयार किया गया है। यह योजना माता-पिता को अपने बच्चों के लिए खाता खोलने और अपनी सेवानिवृत्ति बचत में योगदान करने की अनुमति देती है। केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई nps योजना व्यक्तियों को उनकी सेवानिवृत्ति आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पेंशन आय प्रदान करती है। इस प्रकार NPS VATSALYA योजना बेहतरीन सेवानिवृत्ति विकल्पों में से एक है, जो बच्चे की वित्तीय सुरक्षा की गारंटी देती है। NPS VATSALYA के लिए कौन पात्र है? सभी माता-पिता और अभिभावक, चाहे वे भारतीय नागरिक हों, एनआरआई हों या ओसीआई हों, अपने नाबालिग बच्चों के लिए NPS VATSALYA खाता खोलने के पात्र हैं। NPS VATSALYA योजना के लाभ। NPS VATSALYA योजना बच्चों में बचत की आदत को बढ़ावा देगी क्योंकि जब बच्चे 18 साल के हो जाते हैं तो खाते को मानक nps योजना में बदला जा सकता है। इस प्रकार वे इसे प्रबंधित कर सकते हैं और खाते में स्वतंत्र रूप से योगदान कर सकते हैं। nps योजना पोर्टेबिलिटी प्रदान करती है, यानी यह किसी व्यक्ति को nps खाते पर किसी भी प्रभाव के बिना नौकरी बदलने की अनुमति देती है। इस प्रकार जब बच्चा वयस्क हो जाता है तो NPS VATSALYA खाते को nps खाते में परिवर्तित किया जा सकता है, जिसे बच्चे के जीवनकाल तक जारी रखा जा सकता है और एक अच्छा रिटायरमेंट कोष बनाया जा सकता है। NPS VATSALYA खाता एक अच्छा रिटायरमेंट फंड विकल्प है क्योंकि खाते में योगदान तब शुरू होता है जब बच्चा नाबालिग होता है। इस प्रकार बच्चे की सेवानिवृत्ति के समय एक बड़ी राशि जमा हो जाएगी।
सेवानिवृत्ति के समय कोई व्यक्ति nps खाते में जमा राशि का 60% निकाल सकता है। जब बच्चा वयस्क हो जाता है तो NPS VATSALYA खाते को मानक nps खाते में परिवर्तित किया जा सकता है। इस प्रकार जब बच्चा बड़ा हो जाता है और सेवानिवृत्ति की आयु तक पहुँच जाता है तो वह आरामदायक सेवानिवृत्ति जीवन जीने के लिए अच्छे रिटर्न प्राप्त कर सकता है, क्योंकि उसे संचित nps राशि का 40% वार्षिकी योजना में आवंटित करना होगा। चूँकि NPS VATSALYA खाता तब खोला जाता है जब बच्चा नाबालिग होता है, इसलिए इससे रिटायरमेंट के समय बड़ी रकम जमा होने का लाभ मिलता है। NPS VATSALYA योजना बच्चों को कम उम्र से ही जिम्मेदार वित्तीय प्रबंधन सिखाती है, क्योंकि 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर NPS VATSALYA खाता एक मानक nps खाते में परिवर्तित हो जाता है और बच्चा स्वतंत्र रूप से खाते में योगदान करना शुरू कर सकता है। NPS VATSALYA योजना नाबालिग बच्चों के सभी माता-पिता और अभिभावकों पर लागू होती है। हालाँकि जब बच्चा 18 वर्ष का हो जाता है तो NPS VATSALYA योजना एक मानक nps खाते में बदल जाएगी। यह योजना नाबालिग बच्चों को कवर करने के लिए nps का विस्तार करती है, जिससे परिवारों को अपने बच्चों की वित्तीय सुरक्षा और सेवानिवृत्ति के लिए एक नया निवेश विकल्प मिलता है। nps खाता खोलने के लिए गार्जियन का केवाईसी अनिवार्य है। साथ ही साथ बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र या स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट या मैट्रिक का सर्टिफिकेट या पैन पासपोर्ट जरूरी है।